फ्रेंड्स, viral vivek में आप सभी का स्वागत है। मैं विवेक कुमार आज आपको मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना में जो राशि मिलती है बेटियों को, उसके बारे में पूरा डिटेल आपको बताने वाला हूँ कि ये राशि किस तरह मिलती है, कब मिलती है, कैसे मिलती है, कैसे अप्लाई करना है आपको, ठीक है। तो और सबसे इम्पोर्टेंट दो चीज़ें मैं बताऊँगा वीडियो में आगे चल के, तो इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आपको समझ में आएगा कि ये बेनिफिट कैसे मिलेगा। तो पहले क्या होता था कि बेटियों के जन्म होने पर क्या होता था कि पेट में ही एबॉर्शन कराया दिया जाता था या बहुत सारी समस्याएँ होती थी, भ्रूण हत्या का मामला बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। तो उस सिचुएशन से बचने के लिए सरकार ने क्या किया कि बेटियों के जन्म पर कुछ अमाउंट देना स्टार्ट किया। पहले जो ये अमाउंट था चौवन हज़ार एक सौ रुपये था, ठीक है, और अब जो है ये बढ़ के चौरानवे हज़ार एक सौ रुपये हो गया। और ये एक बार में नहीं मिलता है, ये टाइम टू टाइम मिलता है। तो टाइम टू टाइम कैसे मिलेगा, सबसे पहले ये एक पेपर का कटिंग है, आप यहाँ पे एक बार पूरा डिटेल खुद पढ़ भी सकते हैं। वैसे मैं आपको बता भी दे रहा हूँ कि जैसे ही बेटी का जन्म होता है, ठीक है, तो जन्म होते ही दो हज़ार रुपये माता या पिता के अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिए जाते हैं सरकार के द्वारा। अब यहाँ पे दो कंडीशन है। पहला, एक तो बच्चे का जन्म घर में हो सकता है या प्राइवेट हॉस्पिटल में हो सकता है। दूसरा, बच्चे का जन्म सदर हॉस्पिटल या किसी भी सरकारी हॉस्पिटल में होता है। तो दोनों के लिए कंडीशन अलग-अलग है, ठीक है। अब मैं आपको बता दूं कि अगर किसी बच्चे का जन्म सरकारी हॉस्पिटल में होता है, ठीक है, तो उस सिचुएशन में बाय डिफ़ॉल्ट वो इस योजना में पंजीकृत हो जाता है, ठीक है। सपोज़ मान के चलिए कोई बेटी ने आपका सरकारी हॉस्पिटल में जन्म लिया है, तो उस सिचुएशन में क्या होगा, जो जन्म प्रमाण पत्र वगैरह बनेगा वो डायरेक्ट वहीं से सरकारी हॉस्पिटल से बन जाता है, तो इसमें कहीं भी उसके लिए अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बट वहीं अगर बेटी का जन्म प्राइवेट हॉस्पिटल या फिर घर पे डिलीवरी होती है, तो उस सिचुएशन में क्या होगा कि आपको बाकायदा एक जन्म प्रमाण पत्र बनवाना होगा अपने आंगनवाड़ी में जाके। आंगनवाड़ी में जब आप जन्म प्रमाण पत्र बनवा लेते हैं तो फिर इस बेनिफिट के लिए आप इनरोल कर पाते हैं, ठीक है, क्योंकि जन्म प्रमाण पत्र मैंडेटरी डॉक्यूमेंट है, उसके बिना आप अप्लाई ही नहीं कर पाएंगे। तो उसके बाद ही आप इसके लिए इनरोल कर पाएंगे मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के लिए। और इसका बिहार में एक लिंक भी है ICDS करके, वो लिंक भी मैं आपको दिखाऊंगा। इनफैक्ट मैंने कई लोगों का इनरोल भी किया हुआ है उसमें, जिसमें सक्सेसफुली उनका पैसा भी आ रहा है, ठीक है। तो इस चीज़ को हमेशा ध्यान में रखना है कि अगर प्राइवेट हॉस्पिटल या घर पे डिलीवरी हुई है तो उसका जन्म प्रमाण पत्र आपको आंगनवाड़ी से बनवाना होगा, या फिर जो भी आपका स्वास्थ्य केंद्र है नज़दीकी, वहाँ से जाके आपको बनवाना होगा। और बनवाने के बाद आपको इसके लिए अप्लाई करना होगा, तो ही इसका बेनिफिट आपको मिलेगा। तो चलिए देखते हैं पैसा किस हिसाब से मिलता है। तो जैसा मैंने बताया, जन्म होने पर दो हज़ार रुपये की राशि मिल जाती है। उसके बाद जैसे ही आधार पंजीकरण करवाते हैं, यानी कि बच्चे का आधार कार्ड आप बनवाते हैं एक वर्ष पूरा होने के बाद, यानी एक साल पूरा होने के बाद, तो फिर एक हज़ार रुपये की राशि आपको ट्रांसफ़र की जाती है। और ये जो अमाउंट मिलता है ये बच्चे की बच्ची जो है उसके माँ के अकाउंट में मिलता है या फिर बच्ची के पिता के अकाउंट में मिलता है। बट मैक्सिमम टाइम क्या होता है, बच्ची के माँ के अकाउंट में ही ये पैसा ट्रांसफ़र किया जाता है।
तीसरा जो पेमेंट आता है वो संपूर्ण टीकाकरण, यानी दो साल जैसे ही बच्चे का पूरा हो जाता है और उसके बाद जब जो ईसीजी, बीसीजी का टीका पड़ता है, उस टीका का कंप्लीट होने के बाद जितनी भी तरह की टीका है, पोलियो वगैरह सब कुछ कंप्लीट हो जाने के बाद दो हज़ार रुपये की राशि ट्रांसफ़र की जाती है। यानी कि बच्चे के पहले तीन साल में ही दो हज़ार, दो हज़ार, चार हज़ार और एक पाँच हज़ार रुपये का अमाउंट मिल चुकता है, मिल जाता है बच्चे को। उसके बाद जब बच्चा क्लास वन में एडमिशन लेता है, क्लास वन और टू में जब तक बच्चा रहता है तब तक छः सौ रुपये प्रत्येक साल के हिसाब से पोशाक के रूप में राशि दी जाती है, यानी कपड़ा के लिए। उसके बाद वर्ग क्लास तीन से लेकर क्लास पाँच तक सात सौ रुपये प्रत्येक वर्ष दिया जाता है। क्लास सिक्स से क्लास एट तक एक हज़ार रुपये, क्लास नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक पंद्रह सौ रुपये और क्लास सेवन से लेकर बारह तक सैनिटरी नैपकिन के लिए तीन सौ रुपये प्रत्येक वर्ष बच्चे को दिया जाता है। इंटर्न उत्तीर्ण होने पर ही अगर बच्ची जो है उसकी शादी नहीं हुई है और बच्ची ने इंटर्न पास कर लिया, सॉरी इंटर पास कर लिया है, ठीक है, इंटर चाहे वो फर्स्ट डिवीज़न करे, चाहे सेकंड डिवीज़न करे, चाहे थर्ड डिवीज़न करे, बाकायदा वो पास होना चाहिए। अगर बच्ची पास कर लेती है और उसका शादी नहीं हुआ है तो उस सिचुएशन में पच्चीस हज़ार रुपये बच्ची के अकाउंट में ट्रांसफ़र किए जाते हैं। और ये जो अमाउंट होता है ये बच्ची के माँ या पिता के अकाउंट में नहीं जाता, ये बच्ची के अकाउंट में ही जाता है, ठीक है। उसके बाद जो ग्रेजुएशन अगर वो पास करती है और ग्रेजुएशन पास करते टाइम अगर उसकी शादी हो चुकी है या फिर नहीं भी हुई है तो बच्ची को पचास हज़ार रुपये का राशि मिलता है और ये भी बच्ची के अकाउंट में ही डायरेक्ट ट्रांसफ़र किया जाता है। और इसमें क्या है कि स्नातक उत्तीर्ण में भी फर्स्ट सेकंड डिवीज़न का कोई कंडीशन नहीं है, आप फर्स्ट डिवीज़न कीजिए, सेकंड डिवीज़न कीजिए, थर्ड डिवीज़न कीजिए, ये पैसा आपको मिलना है, ठीक है। तो इस तरह से कुल अगर आप इसे कैलकुलेट करेंगे, पूरा जोड़ेंगे, तो ये आपका टोटल चौरानवे हज़ार एक सौ रुपये होता है। पहले क्या था कि सिर्फ मैट्रिक जो बच्चियाँ पास होती थी उसमें सिर्फ और सिर्फ दस हज़ार रुपये का अमाउंट मिलता था और वो भी फर्स्ट डिवीज़न करने पे मिलता था, बट वो चीज़ तो है ही। उसके अलावा ये इंटर्न और इंटर और ग्रेजुएशन वाला ऐड किया गया है, ठीक है, यानी वो दस हज़ार रुपये एडिशनल अगर आप उसके जोड़ देंगे तो ये more than one lakh rupees हो जाएगा, ठीक है। यानी कि गवर्नमेंट जो है काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर रही है बेटियों को आगे बढ़ने के लिए। आपको सिर्फ क्या करना है कि प्रॉपर वे में गाइड करना है, प्रॉपर वे में टाइमली स्कूल भेजना है एंड बच्चे को पढ़ाना है। इससे आपको आपको तो बेनिफिट है ही, प्लस आपकी बेटी को भी बेनिफिट मिलेगा। आप यहाँ देख सकते हैं भारती प्रियंवदा जो जिला प्रोग्राम पदाधिकारी हैं आईसीडीएस की, ठीक है, यानी आंगन योजना की, उन्होंने भी ये मेंशन किया है कि मुख्यमंत्री कन्या उत्थान माता पिता की दो बेटियों को दिए जाने का प्रावधान है। अलग अलग चरणों में विभिन्न विभागों की ओर से राशि प्रदान की जाती है। यानी कि ये जो बेनिफिट है, मान के चलिए, मान के चलिए मेरी दो बेटियां हैं, ठीक है, तो मेरी दोनों बेटियों को ये बेनिफिट मिलेगा, बट ये मैक्सिमम दो बेटियों तक ही मिलता है। मान के चलिए अगर मेरे मेरी तीन बेटियां हैं या चार बेटियां हैं तो इस सिचुएशन में सिर्फ और सिर्फ दो, पहली जो दो बेटियां हैं उनको ही ये बेनिफिट मिलेगा, बाकी के दो को नहीं मिलेगा। तो ये रिस्ट्रिक्टेड है, तो इस वजह से थोड़ा आप देख लीजिए, ये बेनिफिट मैंने आपको बता दिया। दूसरा आप यहाँ ऊपर देख सकते हैं चौरानवे हज़ार एक सौ रुपये मिलेंगे प्रत्येक बेटी को।
जन्म से लेकर स्नातक उत्तीर्ण होने तक चौवन हज़ार एक सौ से चौरानवे हज़ार एक सौ हो गई kanya utthan yojana के तहत दी जाने वाली राशि। अब अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर मान के चलिए आपको अप्लाई करना है, ठीक है, तो अप्लाई आप कैसे करेंगे। तो अप्लाई करने के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे एक लिंक दिया हुआ है, देख सकते हैं यहाँ क्लियर कट लिखा हुआ है कैसे लें इसका लाभ। मुख्यमंत्री कन्या उत्थान कई विभागों की समेकित योजना है। समाज कल्याण विभाग इसकी नोडल एजेंसी है। इस योजना का लाभ लेने के लिए कन्या के जन्म के बाद सबसे पहले आंगनवाड़ी या स्वास्थ्य केंद्र या आरटीपीएस पर आवेदन दिया जा सकेगा। जन्म के बाद मिलने वाली राशि इसी आधार पर मिलेगी। आधार पंजीकरण के बाद की राशि आंगनवाड़ी केंद्र या आरटीपीएस पर आवेदन से प्राप्त होगी। टीकाकरण के बाद की राशि नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र पर आवेदन के बाद मिलती है। इसके अतिरिक्त अन्य सभी राशि स्कूल और कॉलेज में प्रवेश के बाद दी जाती है। योजना के लिए ऑनलाइन भी आवेदन किया जा सकता है। इसके लिए I C D S online dot B I H dot N I C dot in slash Aangan link पर जाकर आवेदन किया जा सकता है। तो मैं एक काम करूंगा कि ये जो लिंक है इसे मैं आ, अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, जिससे कि आपको इसमें हेल्प हो जाएगी और कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब देख सकते हैं यहाँ पे कुछ पटना ज़िला में जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, सॉरी ब्लॉक्स हैं, ठीक है, ब्लॉक्स के हिसाब से दिखाया गया है कि पटना ज़िला में कितने बच्चों को इस योजना का लाभ मिल रहा है। आप जैसे देख सकते हैं पटना सदर में छः हज़ार चार सौ छप्पन बच्चे हैं, फुलवारी शरीफ में दो हज़ार एक सौ बिरानवे हैं, पंडारक में सोलह सौ बीस है, खुसरूपुर में सात सौ उनचालीस, इस तरह से आप देख सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पे देख लीजिए तीस हज़ार एक सौ अड़तीस कुल लाभान्वित है, जिसमें से इक्कीस हज़ार छः सौ छिहत्तर को भुगतान भेजा गया, यानी कि इक्कीस हज़ार छः सौ छिहत्तर बेटियों का पैसा उनके माता के अकाउंट में ट्रांसफ़र किया जा चुका है। तो आपने देखा इस तरह से ये पूरा प्रोग्राम चलता है। एंड आई होप मैंने मुख्यमंत्री kanya उत्थान योजना से रिलेटेड जो भी आपके छोटे मोटे डाउट्स होंगे वो मैं क्लियर कर पाया हूँ। इसके अलावा अगर कोई डाउट रह जाता है आपके पास कि कैसे अप्लाई करें या अप्लाई करने में कोई प्रॉब्लम होती है, तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, मैं डेफिनेटली उसका सॉल्यूशन आपको दूंगा एंड उस उसका समाधान मैं दूंगा। इन केस अगर पॉसिबल होगा, मेरे नियर बाई क्षेत्र के होंगे तो मैं खुद उनका अप्लाई भी कर सकता हूँ, तो वो मुझसे एक बार कॉन्टैक्ट कर सकते हैं मेल के थ्रू।